नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। राज्य सरकार ने सोमवार को 15 जिलों के कलेक्टर समेत 27 आईएएस अफसरों के तबादले किए हैं। इनमें Indore Collector Manish Singh को एमडी औद्योगिक विकास बनाया गया है। इंदौर की कमान अब जबलपुर कलेक्टर इलैया राजा टी को सौंपी गई है। उनके स्थान पर सौरभ कुमार सुमन को जबलपुर कलेक्टर बनाया गया है। सौरभ कुमार छिंदवाड़ा के कलेक्टर थे। देवास, जबलपुर, इंदौर, उमरिया, सीधी, धार, सीहोर, नरसिंहपुर, बुरहानपुर, सिंगरौली, मुरैना, आगर मालवा, कटनी जिलों के कलेक्टर बदले गए। इंदौर के नवागत कलेक्टर कल ही अपनी ज्वाइनिंग ले रहे हैं। उन्होंने इंदौर और यहां की जनता की भरपूर तारीफ कर कहा कि वे अपना सौभाग्य मानते हैं कि मां अहिल्या की नगरी में उन्हें कार्य करने का मौका मिल रहा है। आम जनता का कार्य विधिवत हो, सब साथ मिलकर कार्य करें, ऐसी मेरी सोच है। कलेक्टर मनीष सिंह ने भोपाल में नया कार्यभार संभाल लिया। CM Shivraj Singh चौहान के साथ ग्लोबल समिट की बैठक में शामिल भी हुए। कल से चुनाव आयोग एक्शन में होगा। सभी नए कलेक्टरों को आज से ही ज्वाइन करने की सूचना दे दी गई है। मध्य प्रदेश टूरिज्म के लिए जाना जाता है, लेकिन अब यहां से स्पेस टूरिज्म की यात्रा भी की जा सकेगी। साल 2025 तक इंदौर से स्पेस के लिए उड़ान भरी जा सकेगी। मुंबई बेस्ड स्पेस औरा नाम की कंपनी के सीईओ और संस्थापक आकाश पोरवाल ने बताया कि हम लोगों को 2025 में अंतरिक्ष की यात्रा कराएंगे। इसके लिए मध्य प्रदेश के इंदौर से इसकी पहली उड़ान भरी जा सकेगी। मध्य प्रदेश के रीवा से सांसद जनार्दन मिश्र एक बार फिर सुर्खियों में हैं। सांसद ने कहा, बिजली बिल माफ हो सकता है, मुफ्त में राशन भी ले लो। सरकारें चुनाव के समय बड़े बड़े वादे कर देती हैं, अगर कोई मुफ्त में पानी की बात करे तो नहीं मानना। सांसद जनार्दन यहीं पर नहीं रुके, उन्होंने आगे कहा, चाहे दारू पियो, गुटखा खाओ, आयोडेक्स खाओ और चाहे थिनर सूंघो, लेकिन पानी के लिए टैक्स देना पड़ेगा। सभी खर्चों में कटौती करके सभी को जल कर देना चाहिए। इंदौर एलआईजी चौराहा पर चार लड़कियों द्वारा एक लड़की को जमीन पर लेटा लेटा के मारने वाले मामले में पुलिस ने चार लड़की के अलावा दो लड़कों पर भी 307 का केस दर्ज किया। श्री महाकालेश्वर मंदिर में चंद्र ग्रहण पर महाकाल ने चंद्रमा धारण कर दर्शन दिए। मस्तक पर चंद्र और त्रिनेत्र, सिर पर शेषनाग का रजत मुकुट धारण कर रजत की मुंडमाला और रुद्राक्ष की माला के साथ पुष्प से बनी माला भी अर्पित की गई। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज निवास कार्यालय में मुंबई में उद्योगपतियों के साथ 10 नवंबर को होने वाली मुलाकात एवं रोड शो की तैयारियों के संबंध में वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बैठक की।
प्रदेश में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के सात नए केस आए हैं, वहीं नौ मरीज ठीक हुए हैं। वर्तमान में प्रदेश में कुल एक्टिव केस चौंसठ हैं, वहीं संक्रमण दर जीरो दशमलव तीन जीरो प्रतिशत और रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव सात जीरो प्रतिशत है। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।